Hello friends, welcome back to my YouTube channel C N C Guru Mahendra Verma. तो दोस्तों आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और मेरे social media network को ज्वाइन करें, जिसका लिंक मैंने description में दिया हुआ है। तो दोस्तों आज का वीडियो जो है मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि cnc turning machine के जो मेन main parts होते हैं, इन पार्ट्स के बारे में जानना बहुत ज़रूरी होता है। कोई भी ऑपरेटर होता है, कोई भी सेटर होता है, तो मशीन के जो मेन main parts है उनके बारे में जानकारी लेना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों तो वीडियो को आपने लास्ट तक देखना है। तो इसके अंदर मैं आप लोगों को cnc turning machine के जो मेन main parts होते हैं उनकी डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो दोस्तों आइए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो आज का जो हमारा जो कंटेंट है इसके अंदर सबसे पहले आपको यहाँ पे cnc turning machine दिखाई दे रही है। इसके अंदर बहुत सारे पार्ट्स होते हैं, जैसे आपका मशीन का चक, ऑपरेटिंग पैनल और फुट क्लैंप, बहुत सारे ऐसे पार्ट्स होते हैं। तो उनके बारे में मैं आप लोगों को पूरी डिटेल के साथ में जानकारी दूंगा। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को जो है वो कौन कौन से जो पार्ट्स है वो बताने वाला हूँ। तो आगे हम लोग यहाँ पे देखते हैं। तो आज का जो कंटेंट है इसके अंदर जो सबसे पहले मेन मेन जो इंपॉर्टेंट पार्ट्स मैं आपको बताऊंगा, सबसे पहले कंट्रोल पैनल के बारे में बताऊंगा, टूल टेरेट क्या होता है, tailstock, spindle, servo motor, chuck, axis motor, chip guard door, hydraulic oil tank, lubrication oil tank, coolant tank, P L C panel और स्टेबलाइजर के बारे में आप लोगों को बताने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले हम लोग शुरुआत करते हैं कंट्रोल पैनल के बारे में। तो दोस्तों कंट्रोल पैनल क्या होता है? मशीन का जो कंट्रोल पैनल होता है उसको हम लोग जो है वो ऑपरेटिंग पैनल भी कहते हैं। ऑपरेटिंग पैनल जो होता है उसके अंदर जो है वो क्या क्या होता है फ्रेंड्स, आपको बताना चाहता हूँ। तो मशीन का जो ऑपरेटिंग पैनल होता है उसके अंदर जो है मशीन को पूरा का पूरा कंट्रोल किया जाता है। तो इसको जो है मशीन के अंदर जितने भी कीज़ वगैरह लगे होते हैं, मशीन का जो आ, सेटिंग करने के लिए जो भी इसके अंदर जो भी आपके न्यूमेरिकल कीज़ होते हैं, अल्फ़ाबेटिक कीज़ होते हैं, मशीन को कंट्रोल करने के लिए बहुत सारे कीज़ होते हैं, वो आपके इसके अंदर दिए जाते हैं। तो ये होता है आपका कंट्रोल पैनल। आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर जो है वो अलग अलग टाइप के कंट्रोल पैनल्स आपको दिखाए गए हैं। तो अलग अलग मशीनों के जो अलग अलग कंट्रोल पैनल्स होते हैं, कई टाइप्स की कंपनीज होती है जिनके अलग अलग टाइप्स के, जैसे मतलब आपका फानो कंट्रोल होता है और आपका सीमेंस कंट्रोल होता है। तो अलग अलग मशीन के अंदर अलग अलग कंपनीज़ के जो है वो कंट्रोल पैनल जो है वो लगे होते हैं। तो आप लोगों ने देखा भी होगा, आपकी जिस प्रकार से मशीन्स है आप लोगों को मालूम होगा। तो अलग अलग फंक्शंस होते हैं, फंक्शन कीज़ अलग होती हैं, अल्फ़ाबेटिक कीज़ अलग होती हैं, ऑपरेटिंग कीज़ अलग होती हैं। तो मशीन के जितने भी जो कीज़ हैं इसके ऊपर मैंने अलग से जो है वो वीडियो बना दूंगा मैं। और ये हमारा जो है वो मेन इसका काम होता है कि मशीन को कंट्रोल करना। ऑपरेटर यहीं से जो है वो पूरी मशीन को कंट्रोल करता है। आगे बढ़ते हैं।
अगला जो आपका आता है वो है टूल टेरेट। टूल टेरेट जो क्या होता है, टूल टेरेट होता है आपका, इसको हम लोग ऑटोमेटिक टूल चेंजर भी कहते हैं। तो ऑटोमेटिकली ये क्या करता है, टूल को चेंज करता है। और इसके अंदर जो है वो अलग अलग टाइप्स के जो है आप यहाँ पे देख रहे हो कि अलग अलग ऑपरेशन के लिए अलग अलग टाइप के जो है वो हमारे कटिंग टूल्स फिट किए जाते हैं। तो अकॉर्डिंग टू ऑपरेशंस हम लोग जो है वो आ, कौन से टूल से हमें वर्किंग करवाना है वो हम लोग प्रोग्राम के अंदर डालते हैं और मशीन जो है वो ऑटोमेटिकली टूल को सिलेक्ट करती है और आपका जो ऑपरेशन है उसको परफॉर्म करना शुरू कर देती है। तो ये आपका हो गया टूल टेरेट। आगे बात करेंगे टेलस्टॉक। कोई भी अगर टेलस्टॉक का जो उपयोग होता है वो जॉब को या कंपोनेंट को सपोर्ट करने के लिए यूज़ किया जाता है। पार्ट को सेंटर टू सेंटर अगर हम लोग पकड़ना चाहते हैं तो टेलस्टॉक का जो है वो हम लोग उपयोग करते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि यहाँ पे एक जो सिरा है वो आपका चक में पकड़ा हुआ है और दूसरा जो सिरा है वो टेलस्टॉक में यहाँ पे जो है वो क्लैंप किया हुआ है। तो यहाँ पर जो है वो सेंटर टू सेंटर पार्ट को पकड़ने के लिए टेलस्टॉक की आवश्यकता जो है वो हमें होती है। तो ये आपका जो है वो मेन वर्क होता है टेलस्टॉक का। आगे बढ़ेंगे, spindle. spindle दोस्तों क्या होता है कि spindle जो होता है एक होलो शाफ्ट होती है जो कि इसके ऊपर जो है वो हमारा चक जो है वो लगा होता है और जो spindle होता है उसके अंदर हम लोग चक को फिट करते हैं और जो spindle होता है इसके साथ में जो है हमारा सर्वो मोटर का कनेक्शन होता है और जैसे सर्वो मोटर घूमती है तो हमारा जो spindle है वो रोटेट करता है। ठीक है, तो ये एक होलो शाफ्ट होती है पूरी बिल्कुल आर पार, यहाँ पे आप देख सकते हो। ठीक है, अगर हमें कोई लंबा जॉब लगाना होता है तो हमारे को जो है वो spindle जो है वो बड़ा हेल्प करता है क्योंकि उसके अंदर आर पार जॉब को हम लोग जो है वो फिट कर सकते हैं। आगे बढ़ेंगे, सर्वो मोटर। तो दोस्तों सर्वो मोटर क्या होती है, cnc turning machine के अंदर जो हमारी मोटर यूज़ की जाती है spindle को रोटेट करवाने के लिए वो हमारी सर्वो मोटर होती है। तो सर्वो मोटर का जो मुख्य कार्य होता है वो क्या होता है कि जैसे मतलब ऑटोमेटिकली आरपीएम्स को जो है वो कंट्रोल करती है। ठीक है, आरपीएम की स्पीड जो है वो कम ज़्यादा करना, ठीक है, तो और ये हेवी लोड ले सकती है और हेवी आरपीएम जो मतलब अधिक आरपीएम में अगर हम इसको घुमाना चाहें तो इसको हम लोग घुमा सकते हैं। तो हेवी लोड लेने के कारण क्या है कि ये जो मशीन के अंदर एक तो एक्यूरेसी प्रदान करती है और एक्यूरेसी के कारण क्या है कि हमारा जो कंपोनेंट होता है वो सही तरीके से जो है वो मशीन के अंदर बनता है। तो सर्वो मोटर का ही जो सबसे ज़्यादा उपयोग है वो हमारा spindle के अंदर जो है वो यूज़ किया जाता है। आगे बढ़ेंगे, चक। तो चक का उपयोग क्या होता है दोस्तों, चक जो होता है हमारी मशीन के अंदर पार्ट को जो है वो कंपोनेंट को पकड़ने के लिए हम लोग उसके अंदर क्लैंप करते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि थ्री जा चक दिखाया गया है। तो हमारे जो cnc turning के अंदर जो चक यूज़ होते हैं वो ज़्यादातर हाइड्रोलिक प्रेशर पे वर्क करते हैं और उसके साथ में जो है वो अलग अलग डिज़ाइन के भी जो चक है हम लोग यूज़ करते हैं। तो ये हमारा थ्री जा चक है, इसके अंदर हम लोग पार्ट को जो है वो क्लैंप करवा सकते हैं आसानी के साथ में। आगे बढ़ेंगे, एक्सिस मोटर क्या होती है? CNC turning के अंदर एक्सिस को कंट्रोल करने के लिए जो है वो एक्सिस मोटर की आवश्यकता होती है। और एक्सिस मोटर जो होती है वो भी सर्वो मोटर की तरह ही वर्किंग करती है बिल्कुल। ये एक्सिस मोटर का जो मुख्य कार्य होता है वो होता है आपका ये सर्कुलर मोशन को लीनियर मोशन में कन्वर्ट करती है, ठीक है। और इसको हम लोग जो है वो एक्सिस मोटर के नाम से जानते हैं। मशीन के अंदर जो बॉल स्क्रू होता है उसके साथ में जो है वो इसका कनेक्शन अटैच होता है। तो जैसे ही आपकी मोटर घूमती है उसी के अकॉर्डिंग जो है आपके एक्सिस जो है वो चेंज होते हैं। तो ये आपका एक्सिस मोटर हो गया। चिप गार्ड डोर, तो मशीन के अंदर क्या होता है कि ऑपरेटर की सेफ्टी के लिए एक चिप गार्ड डोर लगा होता है। मशीन के अंदर जो भी वर्किंग हो रहा होता है तो उसके जो वर्किंग हो रहा है तो उसका कोई इफेक्ट ऑपरेटर के ऊपर ना पड़े। तो मशीन का जो ऑपरेटर होता है उसके लिए जो सेफ्टी डोर होता है बहुत ही मतलब इंपॉर्टेंट होता है। तो इसको बंद करके जो है वो आसानी के साथ कार्य कर सकता है। अगर इसको बंद करके कार्य नहीं करेंगे तो ऑपरेटर की जो सेफ्टी है वो नहीं होगी, क्योंकि मशीन के अंदर चिप्स वगैरह निकलते रहते हैं और कूलेंट वगैरह जो है वो डायरेक्टली ऑपरेटर के ऊपर गिरता रहेगा। तो उसके बचाव के लिए हम लोग जो है वो चिप गार्ड उपयोग करते हैं। आगे बढ़ेंगे, हाइड्रोलिक ऑयल टैंक। तो आपका जो मशीन होती है CNC turning या वीएमसी किसी भी प्रकार की मशीन होती है उसमें हाइड्रोलिक ऑयल टैंक लगा होता है, जिसके अंदर आपकी एक मोटर लगी होती है, ठीक है, और इसके अंदर जो है वो ऑयल भरा हुआ होता है। तो हाइड्रोलिक ऑयल टैंक जो होता है वो मतलब ऑयल भरा होगा उसमें, और इसके अंदर से जो है वो एक प्रेशर जो है वो बनाया जाता है पंप के द्वारा और मोटर के द्वारा, और वो आगे जो है वो हमारे चक को कंट्रोल करता है, उसका क्लैंपिंग डिक्लैंपिंग का वर्किंग करता है, टेलस्टॉक का फॉरवर्ड एंड रिट्रैक्ट का कार्य करता है। तो ये हमारा जो है वो हाइड्रोलिक ऑयल टैंक हो गया। आगे बढ़ेंगे, <clears throat> lubrication oil tank. Lubrication का जो मुख्य कार्य होता है मशीन के अंदर जो लगातार चल रहे पार्ट होते हैं वहाँ पर क्या है कि लुब्रिकेशन को पहुँचाना। तो CNC turning में या वीएमसी में दोनों मशीनों में ये लुब्रिकेशन यूज़ होता है। जहाँ पर लगातार पार्ट चल रहे होते हैं वहाँ पर जो है वो लुब्रिकेशन पहुँचाने का कार्य जो है वो हमारा लुब्रिकेशन ऑयल टैंक का जो होता है उसके अंदर प्रेशर गेज लगा होता है और इसके अंदर ऑयल जो है वो कैपेसिटी दिखाता रहता है, कितना इसके अंदर ऑयल है, मैक्सिमम एंड मिनिमम का आपको रेंज दिखाता रहेगा। मोटर लगी होती है और ये आसानी के साथ में जो है वो जहाँ पर लुब्रिकेशन की आवश्यकता होती है ऑटोमेटिकली जो है वो लुब्रिकेशन मशीन पहुँचाती रहती है। आगे बढ़ेंगे, कूलेंट टैंक। तो मशीन के अंदर जो है वो कूलेंट की आवश्यकता होती है। कोई भी पार्ट हम लोग जब काटते हैं तो कूलेंट बहुत ज़रूरी होता है। तो पार्ट को ठंडा करने के लिए, टूल की लाइफ बढ़ाने के लिए और एक्यूरेसी के लिए कटिंग टूल जो है वो अच्छा लाइफ दे, टूल आपका सही रहे, जॉब आपका सही बने, तो उसके लिए हम लोग कूलेंट की आवश्यकता होती है। तो कूलेंट टैंक के अंदर टैंक आपका जो है वो कूलेंट से भरा होता है और यहाँ पर आप देख रहे हो कि मोटर के द्वारा प्रेशर बनाया जाता है और वापस उसी कूलेंट को जो है वो यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पर जो है वो इसके प्रेशर गेज वगैरह लगे होते हैं और कूलेंट जो है वो वापस जो है वो सर्कुलेट करता रहता है। कूलेंट डायरेक्टली कंपोनेंट पे गिरेगा और उसके बाद में डायरेक्टली टैंक में आ जाएगा, वापस सर्कुलेशन चलता रहता है। तो पार्ट को ठंडा करने के लिए कूलेंट टैंक की आवश्यकता बहुत होती है।
पी एल सी पैनल, तो पी एल सी पैनल जो होता है वो इसको हम लोग प्रोग्रामेबल लॉजिक कंट्रोल भी कहते हैं। प्रोग्रामेबल लॉजिक कंट्रोल जो है वो मशीन का एक प्रकार से माइंड कहलाता है, क्योंकि यहीं से एक पूरे का पूरा मशीन की प्रोसेसिंग होती है और उसके बाद में जो है वो मशीन आपका कंट्रोल किया जाता है। तो पी एल सी के बिना जो है वो मशीन जो है वो आ, कोई भी कमांड के ऊपर प्रोसेस नहीं कर पाती है। तो ये आपका जो है वो पी एल सी पैनल बहुत ही इंपॉर्टेंट पैनल होता है। स्टेबलाइज़र, स्टेबलाइज़र का वर्किंग जो होता है दोस्तों, हम लोग घरों में भी यूज़ करते हैं इलेक्ट्रिसिटी को कंट्रोल करने के लिए। तो मशीन के साथ में भी एक स्टेबलाइज़र आता है और मशीन जो है वो आपका इलेक्ट्रिसिटी को कंट्रोल करती है इस स्टेबलाइज़र के द्वारा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है यहाँ पे स्टेबलाइज़र। तो ये भी एक बहुत ही मुख्य इंपॉर्टेंट पार्ट होता है cnc मशीन का। आगे बढ़ेंगे तो कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस आपको मैं बताऊंगा यहाँ पे। cnc मशीन का वह कौन सा पार्ट होता है जिसमें टूल बंधे होते हैं? तो इसका सही आंसर दोस्तों आएगा टूल टेरेट। तो टूल टेरेट जो होता है उसके अंदर जो है हम लोगों को पार्ट जो है वो जिसके अंदर टूल आपके जो है वो बंधे हुए होते हैं, कटिंग टूल्स की बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, कटिंग टूल्स जो होते हैं वो टूल टेरेट में लगे होते हैं। अगला क्वेश्चन है पी एल सी क्या होता है? तो पी एल सी का जो फुल फॉर्म होता है दोस्तों वो होता है आपका प्रोग्रामेबल लॉजिक कंट्रोल। तो यहाँ पर जो है वो ऑप्शन नंबर सी सही है आपका, प्रोग्रामेबल लॉजिक कंट्रोल। आगे बढ़ेंगे, मशीन cnc मशीन का वह कौन सा पार्ट होता है जो मशीन पार्ट्स में लुब्रिकेशन को सप्लाई करता है? तो यहाँ पर सही आंसर आएगा आपका lubrication oil tank. Lubrication oil tank के द्वारा हम लोग जो है वो लुब्रिकेशन को सप्लाई करवा सकते हैं मशीन में। आगे बढ़ेंगे, cnc मशीन के एक्सिस में कौन सी मोटर लगी हुई होती है? तो cnc मशीन के जो एक्सिस होते हैं उसमें हमारा एक्सिस मोटर लगा हुआ होता है जो कि सर्कुलर मोशन को लीनियर मोशन में कन्वर्ट करता है। आगे बढ़ेंगे, कंट्रोल पैनल का दूसरा नाम क्या है? तो कंट्रोल पैनल का जो है वो दूसरा नाम है आपका ऑपरेटर पैनल। ऑपरेटर पैनल भी कहते हैं कंट्रोल पैनल को। तो ये आपका हो गया ऑपरेटर पैनल। तो दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताना। अगर वीडियो पसंद आया तो आप लाइक शेयर और इसको अधिक से अधिक शेयर जरूर करना दोस्तों। धन्यवाद, नमस्कार।